हेलो फ्रेंड, फिर से आपके अपने YouTube channel A.B Square Educational Group में स्वागत है। आइए आज हम 8.4 का सेवेंथ नंबर क्वेश्चन का सोल्यूशन करते हैं। ये बहुत ही सिंपल है, ये एग्जाम में दो नंबर का क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए आज हम लोग इसको सीख लेते हैं। तो आइए हम लोग एल एच एस से चलते हैं। एल एच एस से तो L H S, L H S में क्या है? एल एच एस में sine theta minus two sine, यहाँ पर क्यू होगा क्वेश्चन में, आप लोग बुक में देख लीजिएगा, एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है। साइन क्यू थीटा बटा में two cos cube theta minus में cos theta. R H S में हम लोग का है टेन थीटा, यानी कि हम लोग का टेन थीटा लाना है। तो यहाँ पर है sine theta minus two sine cube theta, तो यहाँ भी साइन है, इसमें भी साइन है, तो हम लोग कॉमन ले सकते हैं। तो हम लोग साइन थीटा को कॉमन कर लेते हैं, तो साइन थीटा कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ वन बच जाएगा, यहाँ पर टू साइन स्क्वायर थीटा बच जाएगा। बटा में क्या है, two cos cube theta minus cos theta है। तो इसमें भी कॉस है, इसमें भी कॉस है, तो हम यहाँ भी कॉमन कर सकते हैं। तो यहाँ भी कॉस थीटा को हम लोग कॉमन कर लेते हैं, तो क्या बच जाएगा, two cos square theta minus में वन बच जाएगा। अब आगे करते हैं, तो आगे क्या है, साइन थीटा इंटू में वन है तो वन माइनस टू। अब एक साइन थीटा बराबर फार्मूला होता है, ऐसे देखिए, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर हम लोग लिख सकते हैं ये one minus cos square theta. तो यही हम साइन स्क्वायर थीटा की जगह पर one minus cos square theta लिखते हैं। One minus cos square theta बटा में क्या है, बटा में कॉस, कॉस थीटा इंटू में two cos square theta minus one. अब आगे करते हैं, तो आगे है sine theta into one minus two, two से गुना कर देंगे, तो टू से गुना करेंगे तो टू से वन में करेंगे तो टू ही हो जाएगा, माइनस है तो माइनस टू, और माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, लेकिन टू कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। बटा में जो है जैसे वैसे लिख देते हैं, तो बटा में क्या है, कॉस थीटा इंटू में two cos square, two cos square theta minus में वन है तो वन लिख दिए। अब साइन थीटा इंटू में क्या है, पहले इसको लिख देते हैं, तो क्या है टू कॉस स्क्वायर थीटा। अभी माइनस टू है प्लस वन है, तो जब ये घटेगा तो बचेगा क्या, माइनस वन, तो माइनस वन बच गया, तो माइनस वन लिख दिए। अब बटा में क्या है, बटा में कॉस थीटा इंटू में two cos square theta माइनस में वन। अब two cos square theta minus two cos square theta minus से कट जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ sine theta into cos theta. हम लोग जानते हैं कि साइन थीटा बट्टा में कॉस थीटा बचेगा, तो साइन थीटा बट्टा में कॉस थीटा बराबर एक फार्मूला होता है, वो क्या होता है, वो टैन थीटा होता है। हम लोग के लाना भी क्या था, टैन थीटा लाना था, हम लोग के टैन थीटा आ गया, तो हम लोग का आर एच एस प्रूफ हो गया। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।